अपना परिचय दीजिए।
मेरा नाम लक्ष्मण यादव, जयनगर बस्ती।
आप किस जगह से और किस पद के लिए चुनाव लड़ रहे हैं?
मेरी माँ जयनगर बस्ती क्षेत्र संख्या पंद्रह से पंचायत समिति के लिए चुनाव लड़ रही है।
अगर आप चुनाव जीत कर आते हैं तो आपकी प्राथमिकताएँ क्या होंगी आपके क्षेत्र के लिए?
अगर मेरी माँ चुनाव जीत के आती है तो सबसे पहले मेरी प्राथमिकता होगी हमारे क्षेत्र संख्या जो है नौ अति पंद्रह, जिसमें वार्ड पड़ता है नौ से पंद्रह, में जो भी विकासशील काम नहीं हुआ है, जैसे समाज से जुड़े जो भी है सड़क योजना, नाला का योजना, नल जल योजना, जितने भी रोड है पे जो पोल लगी हुई है उस पर जो लाइट नहीं लगी हुई है, उस और समाज से जितनी भी जुड़ी समस्याएँ हैं उसको हम अग्रसर होकर के अपने समाज को विकास की ओर लाएँगे।
वर्तमान में आपके क्षेत्र में विकास की क्या स्थिति है?
वर्तमान में हमारे क्षेत्र की जो स्थिति है जिस तरह से होनी चाहिए वह नहीं है। जैसे बहुत सारे हमारे जो क्षेत्र में है कई सारे वार्ड हैं जिसमें लोग अभी भी विकास के प्रति असंतुष्ट हैं। तो जितने भी हमारे क्षेत्र में जो भी हमारे सामाजिक लोग हैं, हमारे मतदातागण हैं, उनको हम लोग खुश करने का काम करेंगे और अपने क्षेत्र में जो विकास नहीं हुआ उसको विकास की ओर ले चलेंगे।
आपका रोड मैप और विजन का क्या होगा उस क्षेत्र के लिए?
हमारा जो रोड मैप और विजन सबसे पहली रहेगी कि जब हम जीत के आएंगे तो हमारे समाज में जो भी काम नहीं हुआ है, अभी भी जो क्षेत्र में जो 9 से 15 तक में जो भी वार्ड विकास की ओर अभी भी पीछे है, उस क्षेत्र में जितने सारे काम होगी उसको हम खुद से आगे होकर के, अग्रसर होकर के उस समाज का विकास करेंगे, ताकि हमारे समाज जो विकास से अभी भी दूर है वो उसको कल के डेट में कोई चीज़ कहने का मौका न मिले कि हमारा अभी भी यह जो क्षेत्र है विकास की ओर नहीं है। तो हमारा पहला विजन वही रहेगा कि जिस तरह से जो हमारा समाज विकास की ओर नहीं है उसको विकास की ओर लाए, उसमें हम अग्रसर होकर के काम करेंगे और अपने क्षेत्र को विकास की ओर ले चलेंगे। युवाओं की तो अभी के समय में युवा ही सब कुछ है। अगर युवा आपके साथ है तभी आप अग्रसर हैं। युवा अभी जैसा देख रहे हैं कि कोरोना काल से जो दो साल लगातार कोरोना काल रहा, काफ़ी युवा बेरोजगार है। तो हमारी जो पहली भूमिका रहेगी जब हम जीत के आते हैं तो युवाओं को सपोर्ट करें, जैसे खेल भावना से हो, चाहे पढ़ाई से संबंधित हो, जिस तरह में मेरी मदद होगी तो मैं हम युवाओं के लिए हमेशा खड़े उतरे हैं, पहले से भी थे, आज जब मेरी माँ चुनाव लड़ रही है तो अभी भी हम युवाओं के साथ हैं। जब भी मुझे याद करेगा, चाहे बारह बजे रात हो, बारह बजे दिन हो, मैं उसके साथ हूँ और हमेशा आगे होके उसके साथ रहूँगा।
जनता से आप क्या सब कहना चाहेंगे?
जनता से हम यही अपील करना चाहेंगे कि एक बार सेवा का मौका दे और शिक्षित उम्मीदवार को चुने। आप लोग गलत वोट न करें। अगर आप गलत वोट करते हैं तो आपके बीच गलत कैंडिडेट ही आएगा, गलत अभ्यर्थी आएगा, जिससे फिर से आपका समाज का विकास नहीं होगा। इसलिए आप सही व्यक्ति का चुनाव करें, तभी जाकर के आपके समाज का विकास होगा।